दोस्तों, इस वीडियो में बात करने वाले हैं INFOSYS लिमिटेड के बारे में। INFOSYS लिमिटेड को लेकर दो बड़ी खबरें यहां पर निकल कर आ रही है, जिसको देखते हुए सोमवार के दिन INFOSYS के अंदर आपको एक शानदार तेजी यहां पर आते हुए देखने को मिलने वाली है। साथ ही साथ लास्ट Trading सेशन के दौरान हमें INFOSYS के अंदर नया 52 वीक का हाई भी देखने को मिल चुका है। हालांकि अगर हम INFOSYS के क्लोजिंग की बात करें तो लास्ट Trading सेशन के दौरान हमें इस शेयर के अंदर एक फ्लैट क्लोजिंग देखने को मिल रही है। तो अगर आप इसके INFOSYS के वॉल्यूम बेस्ड काम की तरफ भी नज़र मारेंगे तो वॉल्यूम बेस्ड काम भी काफ़ी शानदार हमें डेली बेसिस पर देखने को मिल रहा है। और साथ ही साथ INFOSYS की तरफ से जो दो बड़ी अपडेट्स निकल कर आई है, आइए उन्हें भी इस वीडियो में कवर करते हैं। उसके पहले यदि आपने चैनल पर फर्स्ट टाइम विजिट किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करना और बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। चलिए दोस्तों, वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले मैं आपको यहाँ पर एक अपडेट देना चाहता हूँ। जैसा कि आप देख सकते हैं INFOSYS लिमिटेड का बायबैक आपको यहाँ पर देखने को मिल रहा है, जो कि दिसंबर तक यहाँ पर चलने वाला है, जिसमें 23 जुलाई 2021 के दिन यानी कि लास्ट Trading सेशन के दौरान ही हमें लगभग बारह एक करोड़ तेईस लाख सात हज़ार शेयर्स का बायबैक यहाँ पर देखने को मिला है। तो यहाँ पर डेली बेसिस पर हमें यहाँ पर बायबैक की अपडेट्स देखने को मिल रही है, जो कि अल्टीमेटली INFOSYS के लिए काफ़ी एक पॉजिटिव न्यूज़ क्रिएट करती है। इन सब के बीच में हमें INFOSYS की तरफ से जियोजीत ने भी यहाँ पर जो टारगेट दिए थे रिसेंटली दो दिन पहले ही, वो भी सत्रह सौ सत्तानवे रुपये के हैं, जो कि आने वाले नेक्स्ट मंथ में ही हमें यहाँ पर अचीव होते हुए देखने को मिल सकते हैं। तो यदि आपने INFOSYS के अंदर इन्वेस्टमेंट कर रखा है तो डेफिनेटली यहाँ से INFOSYS के जो सेंटिमेंट्स बन रहे हैं वो काफ़ी बुलिश के बन रहे हैं। चलिए अब बात कर लेते हैं INFOSYS की तरफ से जो यहाँ पर रिसेंटली दो बड़ी न्यूज़ निकल कर आई है, जिसमें सबसे पहली न्यूज़ को अब अगर कवर करें तो देख सकते हैं आप, US subsidiary Infosys Public Services has launched blockchain network to modernise public record keeping for country of Riverside in California. तो कैलिफोर्निया के अंदर कंपनी ने एक यहाँ पर नया एस्टेब्लिशमेंट करा है, जिससे यहाँ पर कंपनी को बहुत ज़्यादा बेनिफिट मिलने वाला है। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं इसकी लॉन्चिंग भी यहाँ पर देखने को मिल चुकी है। ब्लॉकचेन नेटवर्क है ये, जो कि यहाँ पर modernise public record keeping for country of Riverside in California के अंदर इस्टेब्लिश किया गया है। तो चलिए एक न्यूज़ तो ये हो गई, दूसरी न्यूज़ की तरफ चलता हूँ जिसका इम्पैक्ट डेफिनेटली आपको सोमवार के दिन INFOSYS की शेयर प्राइस के अंदर देखने को मिल सकता है। Infosys becomes a leader in the Forrester wave. जी हाँ दोस्तों, application modernisation and migration services quarter three two thousand twenty one report के हिसाब से Infosys become a leader in the Forrester wave application.
यानी कि अगर मैं कंप्लीट न्यूज़ को कवर करूँ तो IT measures यानी कि Infosys company has been positioned as a leader in the Forrester Wave application modernisation and migration services quarter three 2021 report, जो यहाँ पर क्वार्टर थ्री की रिपोर्ट निकल कर आई है उसके अंदर इसे यहाँ पर मार्केट लीडर की अपॉर्चुनिटी दी गई है। साथ ही साथ INFOSYS को जो ये लीडर की कैटेगरी दी गई है, इसमें जो असेसमेंट किया गया है, आइए उसे भी यहाँ पर जान लेते हैं। तो INFOSYS को इस कैटेगरी में रखने के लिए सबसे पहले जो INFOSYS के विज़न है उन्हें यहाँ पर एनालिसिस किया गया है और यहाँ पर कंपनी के विज़न बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग यहाँ पर देखने को मिल रहे हैं। And the broad spectrum of cloud capabilities delivered delivered through Infosys Cobalt across application modernisation and migration and multi cloud manage services. तो यहाँ पर INFOSYS, जैसा कि मैंने आपको कहा है कि TCS ऑलरेडी यहाँ पर बहुत ज़्यादा बढ़ चुका है, लेकिन INFOSYS के अंदर अभी भी जो टारगेट है वो यहाँ पर तीन हज़ार रुपये तक के आपको आने वाले नेक्स्ट ईयर तक देखने को मिल सकते हैं। तो डेफिनेटली अगर आपने INFOSYS के अंदर इन्वेस्टमेंट कर रखा है तो IT sector की ये भी एक दिग्गज कंपनी है, जो कि यहाँ पर अगर मार्केट कैपिटलाइजेशन की बात करें तो लगभग दो लाख करोड़ रुपए से भी ज़्यादा का कंपनी का मार्केट कैपिटलाइजेशन है। तो यदि आप INFOSYS के अंदर लॉन्ग टर्म के लिए बने हुए हैं तो डेफिनेटली आपको बहुत शानदार रिटर्न्स यहाँ पर मिलने वाले हैं। रवि कुमार जो कि यहाँ पर प्रेसिडेंट है INFOSYS की तरफ से, वो भी यहाँ पर काफ़ी बुलिश हमें देखने को मिल रहे हैं। साथ ही साथ जो उन्हें यहाँ पर ये लीडर्स की तरफ से जो अपडेट्स यहाँ पर निकल कर आई है, इसका भी बहुत ज़्यादा बेनिफिट मिलने वाला है। इन्हीं सब के बीच में INFOSYS ने रिसेंटली 14 जुलाई 2021 के दिन अपने क्वार्टर वन के नंबर्स भी अनाउंस कर दिए हैं। नंबर काफ़ी शानदार रहे हैं, जैसा कि आप देख सकते हैं। मैं शॉर्ट में आपको यहाँ पर फाइनेंशियल रिजल्ट के कुछ नंबर्स बताना चाहूँगा। जैसा कि आप देख सकते हैं, सबसे पहले टोटल इनकम के अंदर आपको एक शानदार ग्रोथ देखने को मिल रही है as compare to quarter four. साथ ही साथ अगर प्रॉफिट बिफोर टैक्स की भी बात करें तो प्रॉफिट बिफोर टैक्स के अंदर भी INFOSYS की तरफ से काफ़ी शानदार ग्रोथ हमें यहाँ पर देखने को मिल रही है। इसी के अगेंस्ट अगर हम नेट प्रॉफिट की भी बात करें तो कंपनी ने एक शानदार net profit year on year basis पर और क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पर अर्न किया है। इसी के साथ में कंपनी ने अपने शेयर होल्डर्स के लिए पंद्रह रुपये पर शेयर का डिविडेंड भी अनाउंस किया था, जिसकी एक्स डेट 31 मई 2021 थी। डेफिनेटली अगर आपने INFOSYS के अंदर लॉन्ग टर्म पर्पस से इन्वेस्टमेंट कर रखा है और यहाँ पर एक्स डेट के पहले अगर आपने इस शेयर के अंदर पोजीशंस बना ली थी तो पंद्रह रुपये पर शेयर का जो डिविडेंड है वो आपके बैंक अकाउंट में क्रेडिट कर दिया गया होगा। अगर आपके बैंक अकाउंट में INFOSYS का जो डिविडेंड का अमाउंट है वो अभी तक क्रेडिट नहीं हुआ है तो आप नीचे कमेंट सेक्शन बॉक्स में लिखकर बता सकते हैं, हम उस क्यूरी को सॉल्व करने की पूरी तरीके से कोशिश करेंगे। उम्मीद है आपको वीडियो और अपडेट पसंद आई होगी। INFOSYS की तरफ से जो ये दो बड़ी अपडेट न्यूज़ निकल कर आई है, इसका इम्पैक्ट आपको डेफिनेटली मंडे के दिन देखने को मिलने वाला है। साथ ही साथ अगर आप आईटी सेक्टर की दिग्गज कंपनी के अंदर इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं तो डेफिनेटली करंट शेयर प्राइस से आप इसके अंदर लॉन्ग टर्म के लिए इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं। लेकिन शॉर्ट टर्म पर्पज से शेयर्स हाई वैल्यूएशन पर ट्रेड कर रहा है तो इसके अंदर प्रॉफिट बुकिंग होना पॉसिबल है। उम्मीद है आपको वीडियो और अपडेट पसंद आई होगी। अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो इसे लाइक और शेयर करना और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में अनदर किसी इंपॉर्टेंट अपडेट के साथ। तब तक के लिए स्टे कनेक्टेड, स्टे अपडेटेड।